नमस्का, मैं उससी आयो जर्खन की टॉप 25 पर मोग खबर जानते हैं केबिनेट की बैठक में कुल 37 परस्ताओं को मंजूरी परदान की गई बता दे पुर्मेर लागो नियुक्ती नियमालियों में संसोधन करते हुए या प्रविधान किया गया है कि 33 स्रेणी के इन पदो पर नियुक्ती समाने स्रेणी के उन अभियारतियों की ही होगी जिन्होंने जर्खन के स्कूल से दासी विवंपराविय की परिक्षावतिन की है राज्यक के मौसम पुरोणवान में बताया गया है कि अगले तीन दिनों तक जर्खन की विभीन जिलों में बारिस होगी मौसम पुरोणवान में बताया कि बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव का छेत्र गुरुवार को दो फर पच्छिम उतर पच्छिम से गुजरता हुआ अंध्र परदेश के तर्ट पर पहुंचा इसका असर अगले तीन दिनों तक जर्खन में भी दिखने को मिलेगा रांची के 14 स्कूलों में हुई नैस की परिक्छा National Achievements Survey नैस की परिक्छा शुकरवार को रांची के 214 इसकूलों में हुई इसमें 93% से अधीक की उपस्ठिती रही बतादे नैस परिक्छा के लिए जिला अस्तर सन्योजन बनाए गए गुरु नानक इस्कूल के प्रचार डाक्टर मनोहर लाल ने बताया कि परिच्छा में 74-72 विद्यार्थियों को सामिल होना था जिसमें 79-83 सामिल हुए इसमें कक्षा 3 के 1164, कक्षा 5 के 1154, कक्षा 8 में 1206 और 10 वी में 25-55 विद्यार्थि सामिल हुए जार्खन में 20 सूतरी कारेकरम किरिणवयन समीती का गठन बैठक के बाद पत्रकारों से बात करते हैं मंत्री सत्यानद भोक्ता ने कहा कि राज में 20 सूतरी समेत अने समीतियों का जल्द गठन होगा एक कलोर का इनामी नक्सली किसन दा पतनी के साथ गिरफतार जार्खन के सराय के लाखरसावा के पूलिस ने एक कलोर का इनामी नक्सली प्रसांत बोस उर्फ किसन दा उर्फ मनीस उर्फ बुढ़ा को उनकी पतनी सीला मरांडी के साथ गिरफतार किया है बता दे पूलिस ने चांडिला वा कंटरा चेतर के बीच के एक घर से दोनों को गिरफतार किया है पूलिस प्रसांत बोस उनकी पतनी से पुष्ट असकर रही है जनकारी के अनुसार पछिम मंगाल के 24 परगना इस्थीत जगदवापूर निवास्ती एक रोर का इनामी नक्सली प्रसांत बोस उर्फ किसंदा उर्फ मनीस उर्फ बुढ़ा अपनी पतनी के साथ गुरुवार की रात एक घर में ठारे थे इसकी जनकारी पुलिस को लग गई गुप्त सुचना के अधार पर पुलिस को चांडिला वा कंड्रा के बीच एक घर से दोनों को गिरफतार करने में सफलता मिली है किसानों को अराम से मिल रहा यूरिया खाद डियेपी की किलाट जार्खन में उर्वार की किलत रवी फसल के दोरान भी दिखने को मिल रही है बता दे डियेपी और एनपीके एस की अपूर्ती सफलाई पलान के अनुरूप नहीं हो रही है जिससे इसकी भारी कमी महसूस की जा रही है वहीं यूरिया किया पूर्ती भी अवंटन के अपेक्षीत कुछ हद तक समाने है अब नवंबर माह की सफलाई पर निगाहे ठीकी है बता दे जार्खन में खरीब के दोरान भी उर्वरक की कमी का सामना किसानों को करना पड़ा था इस बार रभी में भी हालात कुछ वैसे ही बनते दिख रहे हैं जन जागरन अभियान को लेकर कॉंग्रेस रेस परदेश कॉंग्रेस कमीटी के अध्यक्ष राजश ठाकूर के अध्यक्सता में सुकरवार को जन जागरन अभियान की सफलता को लेकर नीती तयार की गई परदेश अध्यक्ष राजश ठाकूर ने कहा कि 14 नवंबर से लेकर 29 नवंबर 2021 चलने वारी राष्ट ब्यापी कारेकरम जन जागरन अभियान को ठ्यारकन परदेश में जमीनी अस्तर पर्थ सफल बनाने को एक औसर और चुनोती के रूप में लेना है जन जागरन अभियान को लेकर आवजीत बैठक में सामिल हुए कॉंग्रेस बिधायक सहीद अनेवरिश नेता सामिल हुए हेमंत सुरेन की जहमूओं ने मोधी सरकार के फैसले का किया स्वागत देश भर में 15 नौमबर को जन जातिये गौरो दिवस के रूप में मनाये जाने के किंद्र सरकार के निर्नय का जारखन मुक्ती मोर्चा ने अलोचना के साथ स्वागत किया बताद जहमू के केंद्रिये महासचीव सुप्रियो भटाचार ने सुक्रवार को सन्वादता समेलन में केंद्र सरकार पन निसाना साथा उन्होंने काया कि 15 नुवंबर को जनजातिय गौरो दिवस मनाये जाने सम्मधित केंद्र के निर्नय का जहमू सवधानी पुर्वक स्वागत करेगा जारखन को मिला पहला प्राइवेट मेडिकल कॉलेज जारखन के पलामू जिले के विश्रामपूर में स्थित लक्ष्मी चंद्रवंसी मेडिकल कॉलेज और होस्पिटल राजे का पहला नेजी मेडिकल कॉलेज बन गया है बिधायक रामचंदर चनवनसी ने कहा कि उनका सपना था कि उनकी मा के नाम पर एक मेड़कल कोलेज हो यह सपना आखिर कर पूरा हो गया रांची इस्थित पुराने जेल परिशर में बीरसा मुंडाय समिलिती उध्यान का उध्गाटन करेंगे पिये मोदी पुराने जेल परिशर में बनाये गए भागवान बीरसा मुंडाय समिलिती उध्यान सा संग्रानला का उध्गाटन 15 नौमर को राजास्थापना दिवस के दिन प्रधान मंत्र नायन बोदी करेंगे बता दे ऑनलाइन उध्गाटन कारेकरम में परधान मंत्री वीडियो कॉन्फिरेंसी के माधियम से जुडेंगे परधान मंत्री करेले दोवारा इसकी अनौचारिक पोश्टी कर दी गई है मोखे मंत्री हमान सुरेन भी समारों में सामिल होंगे उध्यान सा संग्राले के खुल लागवात 142 कलो रुपए है इसमें से 117 कलो रुपए राई सरकार ने खर्च किया है धन्यवाद